नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रदीप दुबे। आज मैं आपको इस video में बताने वाला हूं कि जो एक्सपीरिया का जो Cibil score होता है, क्या आपको न्यू Credit card अप्लाई करने में काम आ सकता है कि नहीं आ सकता है। बहुत से लोग ये सवाल पूछते हैं। मैं आज आपको इस video में आपको एक रियलिटी बताने वाला हूं कि आपका Credit card सबसे ज़्यादा डिक्लाइन होने का क्या कारण है, क्या इसके वजह से होता है या और कोई कारण है। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जब भी आप अपना Cibil score check करते हो अलग अलग साइटों पे, तो आपके सामने एक्सपीरिया का जो Cibil score है दिखाया जाता है। आप लोग देखते हो वहाँ पे साढ़े सात सौ, आठ सौ, साढ़े आठ सौ बताता है। आप लोग बहुत खुश हो जाते हो कि मेरा Cibil score बहुत अधिक है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, इससे आपका कोई मायने नहीं रखता है। आपका जो एक्सपीरिया का जो Cibil score होता है, ये आपको जब बैंक में आप सारे डॉक्यूमेंट देते हो, पैन कार्ड, आधार कार्ड, अपने सारे डॉक्यूमेंट जो आपको कार्ड के लिए अप्लाई करने के लिए मांग होता है, जब आपके डॉक्यूमेंट बैंक के पास जाते हैं तो बैंक उसको वेरिफिकेशन करता है, चेक करता है। अगर दोस्तों बैंक के कुछ टर्म एंड कंडीशन होते हैं जिसे आपको पार करना पड़ता है। अगर दोस्तों आप बैंक के टर्म एंड कंडीशन को पार कर जाते हो तो आपको आसानी से कार्ड अप्रूव हो जाता है। दोस्तों, आप ये सोचते हो कि मेरा Cibil score बहुत हाई फाई है, टेंशन लेने वाली बात नहीं है, मेरा कार्ड अप्रूव हो जाएगा। दोस्तों, ऐसा नहीं है। बैंक आपके लेखा जोखा एक एक बायोडाटा का चेक करता है। अगर आपके डॉक्यूमेंट में, आपके रिपोर्ट में, आपके इनकम प्रूफ में, सब चीज में एक रियलिटी रहती है तो बिना कहे आपका कार्ड अप्रूव हो जाता है। दोस्तों, कभी-कभी आपका Cibil score बहुत हाई फाई रहता है, तब भी आपका कार्ड डिक्लाइन और रिजेक्ट हो जाता है। दोस्तों, यहाँ पे आप लोग सोचते हो मेरा सब कुछ सही था, आखिर डिक्लाइन क्यों हुआ। दोस्तों देखिए, बैंक को ये होता है कि बैंक आपके सारे रिकॉर्ड को चेक करता है। जैसे कि आपने लोन कहाँ से लिया था, आप कैसा ट्रांजैक्शन कर रहे हो, किस तरीके से आप बैलेंस मेंटेन करते हो। दोस्तों, आप जब आपके पैन कार्ड जाते हैं बैंक के पास तो बैंक वहाँ पे सब कुछ रिकॉर्ड निकाल लेता है आपका। आप कितने दिन से जुड़े हो, कितने दिन से लोन ले रहे हो, क्या आपका रिपेमेंट है, कितना पैसा आप मेंटेन करते हो, कितना अकाउंट है, सब कुछ मालूम पड़ जाता है। वहाँ पे दोस्तों आपके ट्रांजैक्शन भी मायने रखते हैं। ऐसा नहीं है कि आपका Cibil score एक्सपीरिया का है या सिविल डॉट कॉम का है, उससे मतलब नहीं है दोस्तों। दोस्तों मैं आपको बता दूं, मेरा जो है Cibil score एक बार 680 था, तब भी मेरा कार्ड अप्रूव हुआ था। दोस्तों मैं सोच में पड़ गया कि इतना कम था फिर भी क्यों हो गया। मैंने इस चीज़ के लिए बहुत जानकारी प्राप्त किया और मैंने पता किया तो मेरे को एक रियलिटी सामने बताया गया कि ऐसा नहीं है कि आपका Cibil score ही हाई फाई रहेगा तब भी आपका कार्ड अप्रूव होगा। आपके ट्रांजैक्शन, आपकी हिस्ट्री, आप कैसे ट्रांजैक्शन करते हो, कैसे लेन देन करते हो, कैसे पेमेंट करते हो, आपका पेमेंट ईसीएस से जाता है या आपका पेमेंट कैश में जाता है, कैसे आता है, सब कुछ बैंक चेक करता है। अगर आपके अकाउंट से ईसीएस अगर जो है डेबिट होता है, अगर आप ईसीएस थ्रू पेमेंट करते हो तो इससे आपका कार्ड अप्रूव होने का चांस अधिक रहता है। बैंक जानता है कि ए पर्सन अपने अकाउंट में पैसा मेंटेन करके रखता है, इसका ईसीएस से पैसा कटता है, तब भी आपको Credit card अप्रूव होने का चांस रहता है। तो दोस्तों अगर आपके मन में सिविल के Cibil score के बारे में लेकर अगर सवाल है, एक्सपीरिया या सिविल डॉट कॉम या अलग अलग साइटों को लेकर दोस्तों, तो आप अपने मन से ये ख्याल निकाल दो। Credit card decline होने के ओनली एक से दो कारण रहते हैं दोस्तों, बट Credit card अप्रूव होने के हजार कारण होते हैं दोस्तों। तो आप अपने मन से ये बातें हमेशा निकाल देना कि आपका क्रेडिट हिस्ट्री या आपका स्कोर अच्छा रहेगा तभी आपको कार्ड मिलेगा। दोस्तों आप एक गलती कभी मत करना, आप लाइफ में ओनली बार बार अलग अलग साइटों पे जो साइट आपको ऑटोमेटिक Credit card देने का दावा करता है, ऑटोमेटिक आपका कार्ड अप्लाई कर देता है, वहां पे कभी भी Cibil score check मत करना। आप सिविल के ऑफिशियल वेबसाइट पे आप जाके अपना स्कोर चेक करो, वो आपको जरूर बताएगा और वहां से आप रिपोर्ट भी कर सकते हो, कोई दिक्कत अगर आपको होता है तो। तो कुछ वेबसाइटें ऐसी होती हैं जो उनसे अपना टाइप करके अपना स्कोर दिखाती हैं, बताती हैं, थोड़ा उनको बेनिफिट होता है और उनको फायदा मिलता है वेबसाइट को प्रमोट करने के लिए कुछ वेबसाइटें ऐसा करती हैं। पर दोस्तों आप अपने मन से ये चीज़ों को निकाल देना। तो शायद मैं आपको बता पाया हूँ, समझा पाया हूँ। Credit card लेना है तो अच्छे से ट्रांजैक्शन करो, किसी कंपनी से लोन लो तो आप उसका पैसा कैश में पेमेंट मत करो, बैंक से ऑटो डेबिट होने दो। ऑटो डेबिट होने से एक बहुत अच्छा रिकॉर्ड बनता है, मैं आपको रियलिटी बता रहा हूँ, ये बात ये सत्य है, इसको मानिए आप और आपको हमेशा कार्ड मिलेगा किसी बैंक का आप अप्लाई करोगे। तो शायद मैं आपको बता पाया हूँ, समझा पाया हूँ। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ एक लाइक करना, दोस्तों में शेयर करना, मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट करना। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।